इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Trinicalm Plus Tablet कई दवाओं से मिलकर बना है, जिसका इस्तेमाल स्किजोफ्रेनिया, मेंटल डिसऑर्डर जिसमें व्यक्ति असामान्य व्यवहार करता है, के इलाज में किया जाता है। यह विचारों को बदलता है और मूड को बेहतर बनाता है, व्यक्ति की सोचने, महसूस करने और व्यवहार करने की क्षमता में सुधार करता है। Trinicalm Plus Tablet मांसपेशियों के नियंत्रण में सुधार और मांसपेशियों की जकड़न दूर करने में भी मदद करता है। इसे खाने के साथ या उसके बिना लिया जा सकता है। अच्छा होगा कि रोज एक ही समय पर इसे लें। इसे हर रोज एक ही समय पर लें क्योंकि यह शरीर में दवा का निरंतर स्तर बनाए रखने में मदद करता है। इस दवा को अपने डॉक्टर द्वारा निर्धारित खुराक और अवधि में ही लें और अगर आप कोई खुराक लेना भूल गए हैं तो उसे जल्द ही ले लें। बेहतर महसूस होने के बावजूद भी दवा की कोई खुराक ना छोड़ें और इलाज का कोर्स पूरा खत्म करें। यह आवश्यक है कि डॉक्टर से बात किए बिना इस दवा को अचानक बंद न किया जाए क्योंकि इससे आपके लक्षणों की अवस्था और भी खराब हो सकती है। इस दवा के कुछ सामान्य साइड इफ़ेक्ट में मिचली आना, कब्ज, मुंह में सूखापन, दवा खाने के बाद आने वाली नींद, अनियमित दिल की धड़कन, यूरिनरी रिटेंशन, धुंधली नज़र और घबराहट शामिल हैं। शुरुआत में जब आप पोजीशन बदलते हैं तो यह दवा ब्लड प्रेशर में अचानक कमी ला सकती है। अगर आप बैठे या लेटे रहे हैं तो धीरे धीरे उठिए। इससे चक्कर आने और नींद आने जैसी समस्याएं आ सकती हैं, इसलिए जब तक आपको यह पता न चल जाए कि दवा आपको किस प्रकार से प्रभावित करती है, तब तक ड्राइविंग या मानसिक एकाग्रता की आवश्यकता वाली कोई भी गतिविधि न करें। यदि आप थायराइड या किडनी की समस्याओं, एपिलेप्सी, पार्किंसन की बीमारी, ग्लूकोमा या हृदय से जुड़ी किसी भी समस्या से पीड़ित हैं, तो इसे लेने से पहले अपने डॉक्टर को इस बारे में सूचित करें। अगर आप शराब या किसी नींद वाली, खांसी और या एलर्जी की दवा के प्रभाव में हैं, तो आपको यह दवा नहीं लेनी चाहिए। इस दवा से वजन भी बढ़ सकता है, इसलिए स्वस्थ संतुलित आहार खाएं, उच्च कैलोरी वाले खाद्य पदार्थ खाने से बचें और नियमित रूप से व्यायाम करें। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।